उसकी नजरें कैद है मेरी नजरों में, उसकी नजरों से बचने के लिए काजल चाहिए। उसकी उसकी नजरें कैद है मेरी नजरों में, उसकी नजरों से बचने के लिए काजल चाहिए। और अब क्या बताऊं कैसी महबूबा की तलाश में हूँ, अब तो इस पागल को भी एक पागल चाहिए।
उसकी आंखें हैं या कोई राज गहरा है, रंग सांवला पर दिल सुनहरा है। मुलाकात पहली सही रिश्ता गहरा है, किसी ने पूछा कौन है, अजी मेरे इश्क का चेहरा है।
बिन सावन बरसात नहीं होती, बिना सूरज डूबे रात नहीं होती। बिन सावन बरसात नहीं होती, बिना सूरज डूबे रात नहीं होती। जिन्हें हम दिल से चाहते हैं वो सामने हैं, लेकिन उनसे बात नहीं होती।
ओ कुछ ऐसा कर कमाल के तेरा हो जाऊं।
ये मत पूछो कि इश्क में क्या रखा है, उसमें एक आग है जिसने हर दिल को जला रखा है।
लाइन खास लड़कियों के लिए कि हमें देखकर तुम अपना रास्ता क्यों बदल देते हो, कि हमें देखकर तुम अपना रास्ता क्यों बदल देते हो। अरे मोहब्बत नहीं है हमसे तो एक बात बताओ, हमें देखकर तुम मुस्कुरा क्यों देते हो।
मैं तुम पे नहीं तुम्हारी अदाओं पे मरता हूँ, तुम पे नहीं तुम्हारी अदाओं पे मरता हूँ। अरे खूबसूरती की बात करते हो तुम, मैं आंखें बंद करके तुम्हें प्यार करता हूँ।
मैं तैनू समझावां कि
लोग पूछते हैं मुझसे कि तुमने ऐसा क्या देखा उसमें, मैंने कहा उसको देखने के बाद कुछ देखा ही नहीं।
चांद को चोर देखता है, सूरज को मोर देखता है। चांद को चोरी करने के लिए चोर देखता है, सूरज को मोर देखता है। और हमें बहुत बुरा लगता है जब आपको कोई और देखता है।
ये दुनिया बदल जाएगी, ये जमाना बदल जाएगा, मगर ये कभी मत सोचना कि वक्त के साथ तेरा ये दीवाना बदल जाएगा। हमेशा प्यार करूंगा तुम्हें।
जिसे जिंदगी ढूंढ रही।
हसीन मौसम है, मंजर यार का इंतजार करता हूँ, और कोई तो उसको बता दे मैं उससे बेपनाह प्यार करता हूँ।
किसी ने हमसे पूछा कि तुम्हारा शौक क्या है, किसी ने हमसे पूछा कि तुम्हारा शौक क्या है, अरे हमने मुस्कुराकर जवाब दिया, नफरत करने वालों से मोहब्बत करना।
दिन हुआ है तो रात भी होगी, मत उदास, उससे बात भी होगी। वो प्यार है ही इतना प्यारा, अगर जिंदगी रही तो उससे मुलाकात भी होगी।
तुम्हें दिन में हजार बार याद करता हूँ, तुम्हें दिन में हजार बार याद करता हूँ, मैं तुम्हें तुमसे भी ज्यादा प्यार करता हूँ।
तेरी तस्वीर से भी मैं अब सवाल पूछता हूं, तेरी तस्वीर से भी मैं अब सवाल पूछता हूं, मत पूछ किस किस से मैं तेरा हाल पूछता हूं।
अपनी यादों में तुझे बेकरार करेंगे, खुदा कसम सिर्फ तुझे प्यार करेंगे। एक बार कह दो सिर्फ हमारे हो तुम, एक बार कह दो सिर्फ हमारे हो तुम, खुदा कसम उम्र भर इंतजार करेंगे।
मैं वही हूं ना जो कहता था इश्क में क्या रखा है, पर आजकल एक पगली की मोहब्बत ने मुझे पागल बना रखा है।
हाय मैं मर जाऊं।
बहुत आई गई।
बड़े बड़े महल गिर गए, ये मकान खड़ा हुआ है, अमीर पूछने आए ये अभी तक कैसे टिका हुआ है। बड़े बड़े महल गिर गए, ये मकान खड़ा हुआ है, अमीर पूछने आए ये अभी तक कैसे टिका हुआ है। मैंने कहा ना संगमरमर से ना किसी महंगे पत्थर से, गुरु चरणों की धूल से ये मकान बना हुआ है।
वारे इंसान तूने अपनी हैसियत को कैसे चरित्र में डाल दिया, वारे इंसान तूने अपनी हैसियत को कैसे चरित्र में डाल दिया। तेरे पास दौलत भी है और मकान भी, लेकिन क्या फायदा उनका जब तूने माँ बाप को ही घर से निकाल दिया।
कि फुटपाथ पर रोज चार ईंटें सजाई जाती हैं, फुटपाथ पर रोज चार ईंटें सजाई जाती हैं और तूफानों को रोककर कुछ रोटियां बनाई जाती हैं। कि फुटपाथ पर रोज चार ईंटें सजाई जाती हैं और तूफानों को रोककर कुछ रोटियां बनाई जाती हैं। और गम उसे इस बात का नहीं कि कोई छत नहीं है, गम उसे इस बात का नहीं कि कोई छत नहीं है, तेरे और उसके, वो तो खुश इस बात से है कि तेरे और उसके बीच में कोई मामूली छत नहीं है। बड़े बड़े महल गिर गए, ये मकान खड़ा हुआ है, अमीर पूछने आए ये अभी तक कैसे टिका हुआ है। बड़े बड़े महल गिर गए, ये मकान खड़ा हुआ है, अमीर पूछने आए ये अभी तक कैसे टिका हुआ है। मैंने कहा ना संगमरमर से ना किसी महंगे पत्थर से, गुरु चरणों की धूल से ये मकान बना हुआ है।
जितने दाव पेच लगाने हैं लगा ले, जो अंत में पूरी बाजी पलटेगा वो जोकर हूं मैं। और ये बात बात पर ज्यादा ऑर्डर मत दे, तेरे बाप का नहीं अपनी माँ का नौकर हूं मैं।
कि मत देख यूं जालिम मुझको इतने करीब से, एक मुद्दत से मैंने अपने आंसू छुपा रखे हैं। कि मत देख यूं जालिम मुझको इतने करीब से, एक मुद्दत से मैंने अपने आंसू छुपा रखे हैं। और ये ना पूछना कि क्या हाल है मेरा, कि ये ना पूछना कि क्या हाल है मेरा, अश्क से भीगे पन्ने कुछ मैंने छत पे सुखा रखे हैं।
उसे पाने का कोई रास्ता है क्या? कि उसे पाने का कोई रास्ता है क्या? मगर अगर है तो कोई दिखा सकता है क्या? अगर है तो कोई दिखा सकता है क्या? मैं तो उसकी निगाहों में खोया रहता हूँ, मुझे हुआ क्या है कोई बता सकता है क्या?
कि कत्ल करने आए थे ना मेरा, कत्ल करने आए थे ना मेरा, अब मेरा कत्ल क्यों नहीं करते हो? कत्ल करने आए थे ना मेरा, अब मेरा कत्ल क्यों नहीं करते हो? खंजर तुम्हारी झोली में रखा है, खंजर तुम्हारी झोली में रखा है, और तुम अभी मुझसे बात करते हो। बेवफा कहते थे ना तुम मुझे, बेवफा कहते थे ना तुम मुझे, अब खुद ही बेवफा वाले काम करते हो।
तेरी काली आंखों की आवारगी पे मर गए, बिखरी उन जुल्फों में जो थी तीरगी पे मर गए। और यूं तो तुमसे भी हंसी देखी थी हमने आज तक, पर हाय रे हम तो तुम्हारी सादगी पे मर गए।
कुछ दिनों से बड़ा परेशान हूं मैं, कुछ दिनों से बड़ा परेशान हूं मैं, खुद के लिए भी अब अनजान हूं मैं। खुद कुछ दिनों से बड़ा परेशान हूं मैं, खुद के लिए भी अनजान हूं मैं। हर दिन हर रात खामोश रहता हूं, कभी कभी लगता है कब्रिस्तान हूं मैं।